ओम नमः शिवाय। तो दोस्तों, आज मैं आपको कुछ ऐसा रहस्य बताने वाला हूँ जो कि आपको अमरता का वरदान दे सकता है। जी हाँ, वीडियो के अंत में मैं आपको बताऊंगा कि इसकी क्या कहानी है और ग्रंथों के अनुसार इसकी क्या मान्यताएं हैं। तो आज मैं बात करूंगा गूलर के पेड़ के बारे में, जिसे अंजीर और फिग ट्री भी कहा जाता है अंग्रेजी में। तो ये जो पेड़ है, ये वृक्ष जो है, ये दैवीय पेड़ है। इसकी उत्पत्ति करोड़ों साल पहले हुई थी। और हिंदू धर्म की बात करें तो इस वृक्ष की काफ़ी मान्यताएं हैं। बात करते हैं इसकी दैवीय शक्तियों के बारे में। सबसे पहले जान लेते हैं कि जो दैवीय पेड़ हैं वो कौन-कौन से होते हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं, नीम, पीपल, बरगद ये त्रिवेणी कहलाते हैं। हम स्वतः ही इनको पूजते हैं। लेकिन एक और दैवीय पेड़ है जिसे गूलर कहा जाता है, जो अंजीर का पेड़ होता है, उसे भी एक विशेष स्थान दिया गया है हमारे ग्रंथों में। तो ऐसी मान्यता है कि जो अंजीर का फूल है वो रात्रि के समय खिलता है और अगर उसे कोई देख ले तो वो स्वतः ही अमर हो जाएगा। और आज तक इसको दुनिया में किसी ने नहीं देखा। अगर आपको कभी अंजीर का पेड़ मिले और आप उसे देख सको तो वहाँ पर एक लाल कलर का फूल ढूंढिएगा। अगर वो फूल आपको दिख जाता है तो आप समझ लीजिएगा कि आप अमर हो चुके हैं, क्योंकि उसे वही देख सकता है जिसे अमरता का वरदान प्राप्त हो। तो अगर आपकी कुंडली में भी कुछ ऐसे योग हैं जो आपको जो आपको अमर बना सकें, तो ढूंढिए एक अंजीर का पेड़ और रात्रि के समय उस पर शुक्रवार के दिन आप देखिएगा एक लाल फूल खिला हुआ आपको दिखेगा। अगर आपने वो फूल देख लिया तो आप अमर हो जाएंगे, ऐसा प्राचीन ग्रंथों में लिखा हुआ है। जो इस अंजीर के फूल को देख लेगा वो स्वतः ही अमरता को प्राप्त होगा। सिर्फ यही नहीं, और भी बहुत सारी पौराणिक कथाएं हैं जो कि इस एक वीडियो में समेटना बहुत मुश्किल है। तो मैं आपको आज बताऊंगा कि जो ये आपका अंजीर का पेड़ है, जो गूलर का पेड़ है, ये शुक्र के समान है। शुक्र ग्रह इससे प्रसन्न किया जा सकता है। तो अगर प्रेम विवाह करना हो या फिर कोई रूठ कर चला गया हो और किसी भी तरह की प्रेम संबंधी जो है परेशानियां आ रही हों, तो किसी शुक्रवार के दिन जाइए और जो गूलर का पेड़ है उसकी एक जड़ निकाल कर ले आइए छोटी सी, और उसका ताबीज़ बना लीजिए। तो प्रेम विवाह या प्रेम प्रसंग में जो भी परेशानी, जो अड़चने आ रही हों, वो इस ताबीज़ से दूर हो जाएंगी। आप देखिएगा, अगर आप रोज़ अंजीर के पेड़ में जल चढ़ाते हैं तो इससे आपका जो शुक्र है वो बलवान हो जाएगा। और अगर कोई भी दोष होगा आपके शुक्र में तो ये जो चीज़ है, ये छोटा सा प्रयोग उसको बल प्रदान करेगा और आपका जो शुक्र है वो आपके हित में काम करना शुरू कर देगा। तो अगर आपको बहुत सारी लड़कियां पटानी हो, गर्लफ्रेंड्स बनानी हो और अपनी शादी करनी हो किसी से, किसी ऐसे साथी से जो कि आप आपसे दूर चला गया हो, तो उसको मनाने के लिए भी आप ये प्रयोग कर सकते हैं। प्रेम विवाह, प्रेम प्रसंग और जो भी भौतिक सुख हैं उनके लिए ये जो प्रयोग मैंने छोटा सा आपको बताई आप कर सकते हैं। शुक्रवार के दिन आपको गूलर के पेड़ की छोटी सी जड़ निकाल के लानी है और उसको विधि विधान से धारण कर लेना है। अगर किसी भी तरह की दिक्कत परेशानी आए तो मुझे कॉल कीजिएगा ट्रिपल नाइन टू एट फोर सोलह पच्चीस पर। धन्यवाद।